इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Seradic टैबलेट दो दवाओं से मिलकर बना है। इसका इस्तेमाल रूमेटॉइड आर्थराइटिस, एंकिलोजिंग स्पॉन्डिलाइटिस और ऑस्टियोआर्थराइटिस जैसी स्थितियों में दर्द और सूजन को कम करने के लिए किया जाता है। इसका इस्तेमाल मांसपेशियों के दर्द, पीठ दर्द, दांत के दर्द या कान और गले के दर्द से राहत पाने के लिए भी किया जाता है। Seradic टैबलेट भोजन के साथ या भोजन के बिना लिया जा सकता है। Dose इस बात पर निर्भर करेगी कि आप इसे किस लिए ले रहे हैं और यह आपके लक्षणों में कितनी बेहतर तरह से मदद कर रही है। आपको डॉक्टर द्वारा दी गई सलाह के अनुसार इसे लेना चाहिए। डॉक्टर द्वारा बताए गए Dose से अधिक मात्रा में या अधिक समय के लिए इसका इस्तेमाल न करें। इस दवा के सबसे आम साइड इफ़ेक्ट में मिचली आना, उल्टी, सीने में जलन, पेट में दर्द, अपच, डायरिया यानी कि दस्त और भूख में कमी शामिल हैं। अगर इनमें से कोई भी साइड इफ़ेक्ट आपको परेशान कर रहे हैं या स्थिति अधिक खराब हो रही है तो आपको डॉक्टर से बात करनी चाहिए। आपका डॉक्टर साइड इफ़ेक्ट की रोकथाम या इन्हें कम करने के तरीके बता सकता है। इसे लेने से पहले अगर आपको पहले कभी पेट में अल्सर या ब्लीडिंग, हाई ब्लड प्रेशर या हार्ट, किडनी या लिवर से संबंधित कोई समस्या रह चुकी हो तो आपको अपने डॉक्टर को इसके बारे में बताना चाहिए। अपने डॉक्टर को आपके द्वारा ली जाने वाली अन्य सभी दवाओं के बारे में भी बता दें क्योंकि वे इस दवा को प्रभावित या इससे प्रभावित हो सकती हैं। गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को इलाज शुरू करने से पहले डॉक्टर से परामर्श करना चाहिए। इस दवा का सेवन करते समय आपको शराब पीने से परहेज करना चाहिए क्योंकि शराब से अत्यधिक झपकी आ सकती है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।